नमस्कार जैसा कि मैं हम ऐसा कहता हूँ कि पस्वों का जो पाचन तंतर रहना वो बहुत अच्छा होता है क्योंकि वो जुगाली कर देते हैं इसलिए आप RS की तयारी कर रहे हो चाए प्रारंबिक परिक्सा की बात हो चाए मुख्य परिक्सा की बात हो पढ़ते समें ध्यान से पढ़ो और जो पढ़ा है उसकी जुगाली कर दो फिर पिर कहीं कन्फूजन नहीं रहेगा जब उस आपको याद है तो आपको विकल्प की नॉबत नहीं आएगी ये कि ये बात मुख्य परिक्सा की अंदर है आप से कुछ भी पूचा जाए, आपको इतना confidence आजाएगा, कि साहब मूल अदिकार क्या है, निती निर्दे सक्ततों क्या है, दोनों में क्या अंतर है, मूल अदिकार और निती निर्दे सक्ततों में कौन सरवोच है, किस वाद की अंतरकत, किस संभिदान संसुर्दन की अंतर किसको वरियता दी गई, ये सारी चीज़ें पढ़ ली, आपने समानता पढ़ ली, आपस में अंतर सम्मंद इस्ताफित कर लिए, मूल अधिकार के बारे में पढ़ लिए, कितने परकार के हैं, उनका क्या महत्तो, ये आपने सारा का सारा पढ़ लिए, अब टीचर के मर्जी ह चाहे प्रारम्रीग परिक्सा हो, चाहे मुख्य परिक्सा हो, हमें तो सब कुछ आता है, ठीक तरी जो मर्जी है, वो आप अपने मर्जी के इसाब से पूछ लो, हमें सारी के सारी चीजें याद है, एक क्या होता, केंडिडेट कहते हैं कि साब हम मुख्य परिक्सा के अंदर उत्तर लिखेंगे कैसे, तो दोस्तों चीजे आना महत्वपूर्ण हैं, और जुगाली महत्वपूर्ण हैं, चीजें सारी आ जाते ही, जिस सपोच करो महिलाओं के विकास के लिए, आप से पूछा जाए, क्या अभी तक क्या क्या किया गया है, तो आप एक दम पेपर को आरेक्शन की विवस्ता क्या किया जा रहा है, परसास्नी की विवस्ता पे क्या किया गया है, शरकारी नोकरियों के अंतरकत क्या विवस्ता है, ठीक है, तो राजनितिक रूप से क्या किया गया है, आर्थिक रूप से क्या किया गया है, सामाजी गूप से कौन-कौन से बने उन कानूनों के नाम लिख दीजिए, बहुत सोट के अंदर आपका उतर हो जाएगा, ठीक है, तो समझ गये मेरे कहने का मतलब, कहने का मतलब और मतलब सिर्फ इतना है, कि चीजें आपको आनी चाहिए, और पसु जैसे जुगाली कर देते हैं, वैसे आप अपने भाई, बैन, मित्र, किसी को भी जो साथ में तैयरी करते हैं, उनको आप सुना दीजिए, आप अपने तरव के कैसे फ्री हो गए, जैसे के अंदर राज्य संबंद है, सपोज़कर आपने चैप्टर पढ़ा, प्रारमीत परिक्सार, मुख्य परिक्सार पढ़ो, सबसे पहरे देख अब कब कैंदर इनमें हस्तक सेब कर सकता है, कि साब यह यह पोइंट है, जब कैंदर हस्तक सेब कर सकता है, हो गया साब विदाई भी बज़न, परसासनिक संबंद किस बाह के अंदर है, कब-कब कैंदर राज्यों को कारिय सौंप सकता है, कब राज्ये कैंदर को कारिय सौं के लिए केंदर राज्य विदाई दोनों इदर से विवाद के पॉइंट कौन से है और सेकारी संगवाद व्यवस्ता की कौन कौन सी व्यवस्ता की गई है फिर वित्य संबंद ले लिजिए वित्य संबंद किस भाग के अंदर है यह बता जीजिए भाग बारा के अंदर वित् से क्या है संविधान के अंत्रगत विट से समंद कौन-कौन से प्रावधान किया गया है अब यह सारी के सारी चीज़ें आपको आ गई है ठीक है बेसिक चीज़ आपने समझ ले अब जो टीचर को पूछना है अब केंदर विद्य दृष्टी से कैसे पलड़ा केंदर का भारी है तो उस पॉइंट के लिए वापस mental exercise कीजिए कैसे वितायों के दृष्टी से बारी पढ़ता है कैसे राज्य सरकारें लोन नहीं ले सकती लोन पर क्या boundaries नवगर है कैसे उनका राज को से गाटा है वो बढ़ता जा रहा है ठीक है महत्तुपन विश्टी के अंदर के पास में है ठीक है वितामटन के अंदर राजनिती की जाती आरोप लगाता है कह जाता है कि राज्यों के इस्तती नगरपाले काओं जैसी हो गई तो कैसे हो परिक है उनको इस तरीके से तयार कर लिए कि जब मुख्य परिक्सा हो तो कम से कम इन टॉपिकों तो आपको पढ़ना नहीं पढ़े और आप अपना जो समय है और अच्छी जगे देपाएंगे और अच्छा टॉपिक को कवर करने के लिए अपना समय देपाएंगे और हो और अच्छा लग रहा है तो लाइक कर सकते हैं सब्सक्राइब कर सकते हैं सेयर कर सकते हैं बहुत बहुत आपाद